अस्सलाम वालेकुम जी, आज हम नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, RLC series circuit. Series resonance circuit कहते हैं या फिर Accepter सर्किट भी कहते हैं इसको। तो इसमें रजिस्टर, इंडक्टर और कैपेसिटर, हम इन तीनों को एसी सोर्स के साथ सीरीज़ में कनेक्ट करेंगे, यानी करंट का रास्ता एक ही होगा, तीनों में सेम करंट पास करेगा, वोल्टेज डिवाइड होगा। तो अब हम बात करते हैं इनकी इम्पीडेंस डायग्राम की। देखें, रजिस्टर के अंदर तो वोल्टेज और करंट जो है वो इन फेस रहते हैं, और आपने ये दोनों आर सी और आर एल सेपरेट करके आपने ड्रॉ करके देखा हुआ है। तो आपने अगर इन दोनों की इम्पीडेंस डायग्राम अगर आपके माइंड में है, आर सी और आर एल सर्किट की, उनको हमने कंबाइन करना है यहाँ पे एक तरह से। ये तो रजिस्टर आ गया, रेफरेंस लाइन है। जो कैपेसिटिव रिएक्टेंस है वो लैग करती है रेजिस्टेंस को बाय एंगल 90 डिग्री, जैसे आप एक्स सी से डिनोट करते हैं और वो है वन ओवर ओमेगा सी। और जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है वो लीड करती है रेजिस्टेंस को बाय एंगल 90 डिग्री, जिसे आप एक्स एल कहते हैं और वो ओमेगा एल के बराबर होती है। अब अगर आप एक्स एल और एक्स सी को ज़रा गौर से देखें तो दोनों बिल्कुल ऑपोजिट हैं, 180 डिग्री के ऊपर हैं। अगर इनकी मैग्नीट्यूड सेम हो जाए तो ये एक दूसरे को कैंसिल करेंगी, बाकी सिर्फ क्या रह जाएगा, आर रह जाएगा, यानी जो इम्पीडेंस है वो सिर्फ रजिस्टिव रह जाएगी, रिएक्टेंस दोनों की ख़त्म हो जाएगी। वो एक पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी के ऊपर होगा जिसे हम रेजोनेंस फ्रिक्वेंसी कहेंगे, रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी कहेंगे, फिर वो बात करेंगे। अब फ़िलहाल हम बात करते हैं पहले एट हाई फ्रिक्वेंसी पे। हाई फ्रिक्वेंसी होगी तो एक्स एल जो है वो डोमिनेट करेगा, एक्स सी बड़ा होगा, एक्स एल जो है वो एक्स सी से बड़ा हो जाएगा क्योंकि यहाँ प्रोपोर्शनल है और यहाँ इन्वर्सली है। हाई फ्रीक्वेंसी के ऊपर एक्स एल बड़ा होगा, एक्स सी स्मॉल होगा, तो इंडक्टेंस डोमिनेट करेगी, सर्किट बिहेव करेगा, circuit behave RL series circuit. Means जैसे कैपेसिटर लगा ही ना हो, क्योंकि कैपेसिटेंस, कैपेसिटिव इंडक्टेंस बहुत कम हो जाएगी हाई फ्रीक्वेंसी के ऊपर, इसलिए ऐसा लगेगा जैसे आर और इंडक्टर ही लगे हुए हैं। और एट लो फ्रीक्वेंसी पे, लो फ्रीक्वेंसी के ऊपर जो है वो कैपेसिटिव इंडक्टेंस डोमिनेट करेगी, एक्स सी ग्रेटर देन हो जाएगी एक्स एल के, तो जो सर्किट है, circuit behave as R C series circuit. तो लो फ्रीक्वेंसी के ऊपर जो है वो इसने डोमिनेट करना है, तो एक्स सी जो है वो ग्रेटर देन एक्स एल हो जाएगी। फिर ऐसा लगेगा जैसे आर और एल, आर और सी लगे हुए हैं सीरीज़ कम्बिनेशन में। लेकिन इन दोनों फ्रीक्वेंसी के दरमियान एक वैल्यू होगी फ्रीक्वेंसी की जिसके ऊपर दोनों यानी कैपेसिटिव इंडक्टेंस और रिएक्टेंस और इंडक्टिव रिएक्टेंस दोनों की जो रिएक्टेंस है वो बिल्कुल इक्वल हो जाएगी, अपोजिट तो ऑलरेडी है। तो वो किस पे होगा, एट रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, ओमेगा आर कहेंगे उसको, उस पे होगा ये। दोनों क्या हो जाएंगी, बिल्कुल इक्वल हो जाएंगी, X L is equal to X C आ जाएगा। ये लो और हाई के दरमियान होगी। उस पर फिर आप यहाँ पे इसकी वैल्यू लगाएं, ओमेगा आर साथ, आर का मतलब रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी है, एल और इधर one over omega R into C, omega separate कर लें, ओमेगा आर का square is equal to one over L C, L इधर आके डिवाइड हो गया। अब ओमेगा की वैल्यू लगा दें, साथ स्क्वायर रूट ले लें, पहले चलें स्क्वायर रूट लेंगे तो one over under root L C आ जाएगा। उसके बाद फिर ओमेगा की वैल्यू लगाएं टू पाई एफ, एफ के साथ छोटा सा आर ताकि पता चले ये रेजोनेंस फ्रिक्वेंसी है। एफ आर निकाल लें, वन ओवर टू पाई इधर आके डिवाइड हो जाएगा, one over two pi under root L C square root. तो ये रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी निकालने का फार्मूला आ गया। आपने सर्किट के अंदर जो भी इंडक्टर यूज़ किया है उसकी इंडक्टेंस और जो कैपेसिटर यूज़ किया है उसकी कैपेसिटेंस यहाँ पुट करें, तो बाकी सॉल्व करें, एफ आर आएगा यानी कोई रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी आएगी, उस पर एसी सोर्स सेट करें तो आपको ये सर्किट ट्यून हो जाएगा। मींस उसकी जो रिएक्टेंस है, कैपेसिटिव रिएक्टेंस और इंडक्टिव रिएक्टेंस, वो बिल्कुल इक्वल और अपोजिट हो जाएंगी, कैंसिल आउट, बाकी सर्किट बिहेव करेगा एज ए रेजिस्टिव सर्किट, यानी जैसे सर्किट में सिर्फ क्या लगी हुई है, रेजिस्टेंस लगी हुई है। और जब as a resistive circuit behave करेगा फिर उसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होंगी, वो डिस्कस करते हैं हम। तो सबसे पहले तो एक ग्राफ देख लें साथ ही, जो अभी रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी के लिए यहाँ फ्रिक्वेंसी और यहाँ जो है वो करंट I होगा। स्टार्ट में लो फ्रिक्वेंसी थी तो कैपेसिटेंस डोमिनेट कर रही थी, हाई फ्रिक्वेंसी थी तो इंडक्टर डोमिनेंस कर रही थी। बीच में कोई एक फ्रिक्वेंसी थी एफ आर, यहाँ पर जो वैल्यू है we not over are, यहाँ सिर्फ यहाँ देखें, यहाँ एक्स सी डोमिनेट करेगी, यहाँ एक्स एल डोमिनेट करेगी। हाँ, यहाँ फ्रिक्वेंसी बढ़ रही है ना, लो फ्रिक्वेंसी के ऊपर कैपेसिटिव रिएक्टेंस डोमिनेट कर रही है, हाई फ्रीक्वेंसी के ऊपर इंडक्टिव रिएक्टेंस डोमिनेट कर रही है, जबकि उनके दरमियान एक फ्रीक्वेंसी है जिसके ऊपर दोनों कैंसिल हैं और सिर्फ सर्किट का इम्पीडेंस आर है। अब रेजिस्टेंस जो उसका बिहेव है, रेजिस्टिव बिहेव है, उसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं। तो सबसे पहले तो फ्रीक्वेंसी का फार्मूला वो यही one over two pi under root L C. दूसरी चीज़ वो कहता है कि इम्पीडेंस जो है, इम्पीडेंस वो सिंपली are रह जाती है। तो इस पे क्या होगा, voltage and current in phase होंगे, यानी कि रेजोनेंट सर्किट के ऊपर जो इम्पीडेंस है, जो जेड है, वो सिर्फ क्या रह जाता है, आर, रेजिस्टिव सर्किट रह जाता है। तो ज़ाहिर सी बात है फिर वोल्टेज और करंट क्या रहेंगे, इन फेज, क्योंकि रजिस्टर के अंदर से जो करंट और वोल्टेज है वो इन फेज रहते हैं। और उसके बाद फिर वो कहता है कि जो एम्पलीट्यूड है we not, ये वाला जो आया एक रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी के ऊपर, उस पर करंट मैक्सिमम फ्लो करेगा सर्किट में से, सर्किट की इम्पीडेंस मिनिमम होगी रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी के ऊपर। और फिर वो कहता है पावर फैक्टर वन होगा। आपको याद होगा पावर फैक्टर मैंने लास्ट टाइम बताया था, P is equal to V I, और साथ फिर कॉस थीटा आया था एसी सर्किट्स के लिए। लेकिन यहाँ क्योंकि अब as red at resonant frequency resistive circuit जो है वो बिहेव कर रहा है, यानी जो RLC series circuit है वो रेजिस्टिव सर्किट की तरह बिहेव कर रहा है, तो पावर फैक्टर फिर क्या होगा, वन, क्योंकि रेजिस्टिव सर्किट के अंदर वोल्टेज और करंट इन फेस होंगे और ये फार्मूला तब तक ही वैलिड है जब वो इन फेस होंगे। उसके बाद फिर वो कहता है कि रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी के ऊपर जो voltage across inductor and voltage across capacitor होगा, जिसे वी एल और वी सी से डिनोट करेंगे, वो मे बी सोर्स वोल्टेज से भी ज़्यादा हो, क्योंकि ये दोनों डिवाइसेस आपने पढ़ा था इंडिविजुअली जब इनको स्टडी किया था कि ये पावर स्टोर कर लेती हैं, डिसिपेट नहीं करती। जब वो पावर स्टोर करेंगे उनके क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस ज़्यादा होगा, यानी उन दोनों का एक इसके क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस देखें वी एल, इसके क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस देखें वी सी, तो इनका जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा आ, वो मे बी लार्जर हो सोर्स वोल्टेज से एट रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी। ठीक है जी, ये RLC series circuit था और इसकी ये प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो शॉर्ट क्वेश्चन में भी पूछी जा सकती हैं। वैसे ये लॉन्ग क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर नेक्स्ट हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे पैरेलल रेजोनेंस सर्किट, उसमें हम ये तीनों चीज़ें हम पैरेलल कम्बिनेशन में कनेक्ट करेंगे और फिर साथ एक वो छोटा ही टॉपिक है और साथ फिर उसके three phase AC supply discuss कर लेंगे। चैप्टर आपका यहाँ पे हाफ हो जाता है। तो नेक्स्ट फिर इंशाल्लाह हम इसकी एग्जांपल्स भी करेंगे। अल्लाह हाफिज़।